नमस्कार, मैं हूं आपके साथ अभिषेक शांडिल और आप देख रहे हैं GLOBAL BHARAT TV। ये खबर आपको बहुत चौंका देगी और कुछ नए सवालों को जन्म देगी। ये खबर उत्तराखंड की मीडिया में छपी है कि क्या BABA Ramdev के रिश्ते Sushil Kumar से हैं या सुशील कुमार के रिश्ते BABA Ramdev और उनके कुछ बेहद करीबी लोगों से हैं। ये रिश्ता क्या कहता है ये तो आने वाला वक्त तय करेगा, लेकिन जैसे ही दिल्ली पुलिस आरोपी सुशील कुमार को सबूत तलाशने के तौर पर हरिद्वार लेकर पहुंची, उसके बाद ये सवाल खड़ा हो गया और हरिद्वार में ये सवाल पानी में तैरने लगा कि क्या कोई रिश्ता सुशील कुमार का BABA Ramdev से है। ये खबर जिस वेबसाइट ने छापी है उन्होंने उसका पूरा ब्यौरा दिया है, इसके पीछे उन्होंने तर्क दिया है और ये दावा किया है कि कैसे इस कनेक्शन को जोड़ा जा सकता है। हालांकि उसमें यह नहीं लिखा है कि हरिद्वार जब पहुंचे सुशील कुमार तो बाबा के शरण में रहे, लेकिन इस खबर के जो संकेत हैं वो सीधे तौर पे आपको यही कहते हुए दिखाई देंगे। उत्तराखंड के पत्रकार हैं किरण कुमार और उन्होंने ये खबर छापी है और इस खबर में बहुत कुछ ऐसा है जो आपको जान लेना चाहिए। हम आपको विस्तार से बताते हैं कि उत्तराखंड में ईटीवी भारत ने किस खबर को संज्ञान लेते हुए प्रश्न उठाए हैं, जिसके बाद BABA Ramdev का कनेक्शन सुशील कुमार से निकलकर सामने आया है। दरअसल ये जो आप सामने तस्वीर देख रहे हैं जिसमें BABA Ramdev हैं, जिसमें सुधीर दहिया हैं, सुशील कुमार हैं और दो और लोग इसमें दिखाई दे रहे हैं। इस खबर में यह लिखा गया है कि BABA Ramdev सुशील कुमार की नज़दीकियां इसलिए भी थी क्योंकि सुशील कुमार के बेहद खास और भाई जैसे सुधीर दहिया BABA Ramdev की परछाई की तरह उनके साथ रहते हैं। BABA Ramdev के विदेश दौरे हों या देश में कोई भी बड़ा कार्यक्रम, BABA Ramdev के हमराही बनकर सुधीर दहिया हमेशा उनके साथ रहते हैं। सूत्रों के अनुसार सुधीर दहिया सुशील के पारिवारिक सदस्य जैसे हैं। एक तस्वीर और है जिसमें आपको विजेंद्र भी दिखाई देंगे, सुशील और सुधीर दहिया भी दिखाई देंगे और BABA Ramdev भी हैं जिनकी बाईं तरफ खड़े हैं सुशील कुमार। दरअसल जानकारी ये दी है वेबसाइट ने कि विजेता बनने के बाद अगर सबसे पहला विज्ञापन सुशील कुमार ने किसी कंपनी का किया था तो वो BABA Ramdev का ही था। BABA Ramdev की पतंजलि योगपीठ में बनने वाली देसी घी और अन्य पदार्थों के विज्ञापन पे सुशील कुमार ने खूब प्रचार किया था। और उसके बाद ये तस्वीर देखिए जिसमें सुशील कुमार को BABA Ramdev ने गोद में उठा लिया है। सुशील के करीबी दहिया कौन है और क्या है इसका पूरा करेक्शन, वेबसाइट इस पूरी बात की भी जानकारी देती है। सुधीर दहिया को सुशील पहलवान अपना भाई मानते हैं, समझिए बात को। शायद यही कारण है कि सुशील जहां भी रिंग में उतरते हैं उनके हौसला अफजाई के लिए सुधीर हमेशा न केवल भारतीय सरजमी पर बल्कि विदेशों में उनके कार्यक्रमों में दिखाई देते रहे। सुधीर की फेसबुक प्रोफाइल इस बात की तस्दीक करती है कि उनके पहलवान सुशील कुमार से कितने गहरे संबंध हैं। अब सवाल ये उठता है कि क्या ये गहरे संबंध इस पूरी कहानी से भी जुड़े हो सकते हैं, क्योंकि अगर पुलिस को इस बात के सबूत लगे कि अगर किसी भी मामले में हत्या के बाद भी अगर सुशील कुमार देहरादून या हरिद्वार या ऋषिकेश में फरार हुआ, वहां पे लापता रहा या छिपने की कोशिश करता रहा और वहां पर उसे बाबा ने शरण दी। अब किस बाबा ने शरण दी, कैसे बाबा ने शरण दी, ये तो दावा नहीं किया जा सकता, लेकिन ये खबर अपने आप में बहुत कुछ कहती है कि सुधीर दहिया जो बेहद करीबी है BABA Ramdev का, सुशील कुमार का, वो पूरे मामले में एक ऐसा नाम सामने आया है जिससे साफ हो सकता है कि पुलिस को एक बड़ा इनपुट मिलेगा। लेकिन क्या इस इनपुट पे पुलिस काम करेगी, ये भी बहुत गंभीर सवाल है, क्योंकि जिस तरीके के हालात हैं उस हालात में पुलिस के लिए इस इनपुट पे काम करना कितना पारदर्शी होगा, कितना भरोसेमंद होगा, ये भी गंभीर सवाल है। लेकिन अब आपको बता देते हैं कि आज जब पुलिस उसे सबूत तलाशने के लिए साथ में लेकर गई तो हुआ क्या था। दरअसल कल दिल्ली कोर्ट ने एक आदेश दिया था जिसमें चार दिनों का पुलिस को रिमांड पे रखने का मौका मिला था। पुलिस आज देहरादून, हरिद्वार और ऋषिकेश लेकर पहुंची उसे। हरिद्वार में पुलिस को इस बात की जानकारी थी कि कुछ बड़े बाबाओं या संतों के साथ उसके कनेक्शन है। अब क्या संतों ने हत्या के बाद उसे छुपने की जगह दी थी, यह गंभीर सवाल है जिस पे भी पुलिस ने कुछ भी कहा नहीं है, ना ही कुछ स्पष्ट किया है। इसके बाद पुलिस ऋषिकेश लेकर पहुंची। ऋषिकेश से होते हुए सहारनपुर के रास्ते पुलिस उसे पंजाब लेकर पहुंची और पंजाब में भी उन ठिकानों पर तलाश हो रही है जहां पर वो छिपने की कोशिश कर रहा था। दरअसल सुशील कुमार का जो फोन था वो आखिरी बार वहीं स्विच ऑफ हुआ था, हर की पैड़ी के पास हरिद्वार में। पुलिस को शक है कि वहां बहुत सारे सबूत मिल सकते हैं, लेकिन पुलिस के हाथ अभी कोई सबूत नहीं मिले। जिस कपड़े में सुशील कुमार ने हत्या की थी सागर की, वो कपड़ा भी पुलिस के हाथ नहीं लगा है। लेकिन ईटीवी भारत की ये खबर भूचाल लाने के लिए काफ़ी है। बहुत गंभीर सवाल लगाए हैं, बाबा से कनेक्शन खासे, आखिर कितने सवाल हैं। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं और हमारे साथ जुड़ सकते हैं। नमस्कार।